तो दोस्तों यहाँ पर हम रिटेल इन्वेस्टर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता क्या है कि हम सपने बहुत ज़्यादा बड़े देख लेते हैं और, और उन्हें पूरा करने का दम भी हमारे पास है, पर फिर भी हम एफर्ट नहीं लेना चाहते। हम सभी को रातों रात करोड़पति अरबपति बनना है। वहीं पर कई बार हम अच्छे स्टॉक्स को छोड़ देते हैं इसी के चलते। उन्हीं में से एक स्टॉक है indian overseas bank. अब मैं इसको अच्छा क्यों बोल रहा हूँ, मैं आपको बताता हूँ कि फोर्टी सिक्स रुपीज़ के पास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। पाँच रुपये पाँच दिनों में ढाई परसेंट की तेज़ी, एक मंथ में सात परसेंट के रिटर्न, पिछले छः मंथ में चौहत्तर से पचहत्तर परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले एक साल में बवंजा परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न। मैक्स चार्ट हम सभी के सामने है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी में जब हमने इस पर वीडियो बनानी शुरू की थी तब ये स्टॉक अराउंड सात रुपये का था, वहाँ से अभी तक पाँच पाँच सौ परसेंट के रिटर्न आपको स्टॉक ने निकाल के दिए। अच्छे रिटर्न है, सब चीज़ कंपनी के फेवर में है, बट फिर भी हमें यहाँ पर इसमें इन्वेस्ट नहीं करना। क्यों? क्योंकि ये उस लेवल पे भाग नहीं रहा, बहुत ज़बरदस्त रिटर्न नहीं दे रहा। तो मैं आपको बता दूं कि इसमें कंपनी लगातार अच्छा प्रॉफिट कर रही है और कंपनी का यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रेवेन्यू कितना है 2021 में 2.8 बिलियन। कंपनी के एम्प्लॉयज़ कितने हैं बाईस हज़ार बवंजा और कंपनी को आज की नहीं है, टेन फरवरी नाइनटीन थर्टी सेवन से काम कर रही है। और कंपनी के क्वार्टर टू में क्या हुआ था, रेवेन्यू 15% इंक्रीज़ हुआ, नेट इनकम 25% इंक्रीज़ हुई, नेट प्रॉफिट मार्जिन 8% इंक्रीज़ हुआ। अब अगर मैं यहाँ पर ओवरऑल देखूँ तो अभी भी आपको जो स्टॉक है वो अंडर वैल्यू मिल रहा है, थर्टी सेवन स्टॉक का पीई है। इस पर सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ देखिए, प्रमोटर होल्डिंग कितनी है 96.4, यानी कि कंपनी ओ एफ एस लेके आएगी और जब ये ओ एफ एस लेके आएगी तब ये भागेगा स्टॉक और तब आपको मिलेगा नहीं या फिर बहुत महंगा मिलेगा। अब इसमें से 96% की होल्डिंग है, 96 में से भी अगर 1.29 निकाल दो डी आई की है, 0.03 एफ आई की है। इन्वेस्टर्स पे क्लिक करके देख लेते हैं तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि पब्लिक के पास मात्र और मात्र 2.28% की होल्डिंग है। प्रमोटर के अलावा और एफ I D I के अलावा पब्लिक के पास कुछ भी नहीं है। जबकि ये कंपनी प्रॉफिट भी कर रही है, कैश फ्लो भी है, ग्रोस एन पी ए भी कम हो रहे हैं, नेट एन पी ए भी कम हो रहे हैं, हर चीज़ तो कंपनी के फेवर में जा रही है। और अगर हम यहाँ पर बैंक को देखें तो बैंक को कर्जा हम कभी भी कंसीडर नहीं करते। कर्जा इसलिए कंसीडर नहीं करते क्योंकि इन्होंने बैंक ने काफ़ी ज़्यादा लोन दिया होता है और इन्होंने एसेट्स वगैरह में बहुत डीपली जाना पड़ेगा, तो हम इसे निकाल देंगे, बैंक का हम कर्जा कंसीडर नहीं करेंगे। उसके अलावा कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ 22.6% है, सेल्स 22.4 है। और मैं आपको बता दूं कि कभी भी किसी कंपनी का ओ एफ एस आता है तो उससे पहले शेयर बहुत गंदे तरीके से भागता है। आपको 200, 300, 400% के रिटर्न तो वो बहुत छोटे दिनों में दे देगा, तो आपको पता भी नहीं चलेगा कभी ये स्टॉक आपको अभी छत्तीस सॉरी चालीस रुपये से किस टाइम पे ये आपको अस्सी रुपये, नब्बे रुपये, सौ रुपये तक जाता हुआ नजर आएगा। इंडियन रेलवे के स्टॉक्स के साथ भी ऐसा हुआ, तब भी आपको चिल्ला चिल्ला के कहा कि बाय करो, बाय करो, बाय करो, नहीं बाय किया। अब आई ओ आई ओ बी के लिए बोल रहा हूँ, बाय करोगे बहुत पैसा निकाल के देगा, नहीं करोगे तब भी आपकी मर्ज़ी है। और कंपनी के कल आने वाले हैं रिजल्ट, और डेफिनेटली कंपनी के रिजल्ट भी अच्छे आएंगे। और अगर ऐसा हुआ तो वापस से आपको स्टॉक में अपर सर्किट भी जाता हुआ नज़र आ सकता है। तब भी आप बोलेंगे कि हमें पहले बताया नहीं। तो मैं आपको बता दूं कि कंपनी बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम कर रही है। कुछ साल पहले 830 करोड़ का प्रॉफिट था, 1710 करोड़ का प्रॉफिट फिर उसके बाद हुआ।
दो हज़ार निन्यानवे करोड़ का प्रॉफिट फिर हुआ, दो हज़ार तीन सौ तीस करोड़ का प्रॉफिट फिर हुआ। अब प्रॉफिट भी बढ़ रहा है, हर चीज़ बढ़ रही है, बस स्टॉक नहीं भाग रहा ना, वेट करो, स्टॉक बहुत ज़बरदस्त तरीके से भागेगा। बाइंग करके छोड़ दो, मल्टी बैगर रिटर्न ये स्टॉक आपको निकाल के देगा। फिर भी कोई क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपको एक अच्छी एडवाइस दें। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही।